हे गाइस वेलकम टो माई चैनल यहां आप मेरे फेस पे आइड में भी भी स्वेलिंग है जादा अच्छी तरीकी से ठीक नहीं हुआ है स्वेलिंग तो खैर मैं भी वाइस ओवर कर रही हूँ इस टाइम पे भी है तो उस टाइम पे तो कुछ जादा था और आज मॉर्निंग से ब्लॉग स्टाइट कर रही हूँ साठे दा सिगारे बज़े के आसपास का टाइम हो रहा है और यहां पे मैं वाश कर रही हूँ पालक इस पॉर्सम पर्क दोनों लोग टीवी देख रहे हैं साधना भी ब्रेक वास्ट करके आई है और यहां आप नीच और उसके बाद इसको वाश कर ले रही हूँ चार-पांच पानी वाश करोंगी किसमें मिट्टी होने के चांसे रहते हैं और जब मिट्टी होते हैं तो फिर बिल्कुल भी अच्छाने लगता है वह एग्दम टेस्टी ने लगता है वह तो फिर पीक नहीं पढ़ता है तो पालक अच्छी तरीके से वाश हो गया है तो मैं बस यहां पर आ गई हूँ बैट पर जहां फोल्डिंग लगी हूई है तो आज भी साथ में कट करूँगी यहां साधना बात कर रही है फोन पे और हीटर भी था क्योंकि बहुत जादा सर्दी है ना ज्यादा इतनी ज्यादा म पानी है तो कितना अच्छा दिख रहा है एक तम ग्रीन बहुत अच्छा दिख रहा था तो मैं तो थोड़ा सी केप्चर कर ली अपने केबरे में और मैं इसको छोटे-छोटे पीसे में कट कर लोगी और साथ में ओनियन भी में कट कर लोगी तो यहां पे देखिए पूरा यहां साथना किचन में हूरी थोड़ा सा उसको ग्राइं कर दिया चनी की दाल करने के बाद फिर थोड़ा सा बेसन भी उसमें मिक्स करना है तो बस मैं किचन में आ गई उसको रखने के लिए और मैं थोड़े दिर बाद आप लोका नाम भी लेती हूं जिनके जिनके नाम लेना है और हमारी पैकिंग भी थोड़ी बहुत स्टार्ट हो चुकी है तो बस यहां पर दाल अच्छी तरीके से ग्राइंड हो चुका है चैने की दाल एंड इसमें उसके बाद में पालक वालक सब डालोंगी और इसमें मिक्स कर दे रहे क्यों कि इसी पतीले में इसको फेटना है फेटना मिल थोड़ा था मिक्स करना है पतीला होता है नो तो बहुत ही जाता है वरना फिर मिक्स नहीं हो पाता है तो यहां पर मुझे कुछ लोग के नाम ले थे तो सबसे पहले में नाम लेती हूं सुमन सर्मा और इनको हैपी निव यह इनोंने बोला था प्लीज मेरा नाम लेके जरूर विश्करना एंड उसके बाद है रिया पांडे और इनो तो एंड उसके बाद है रमनकोर और निवा कुमारी हैपी नुए अडियर शोनी शर्मा एंड उसके बाद है अपना याद रुची तिवारी एंड सौरब दूबे श्वेता जैसवाल एंड उसके बाद है सीमा गुपता अक्ष मिश्रा एंड यहां पे मैं बेसन मिक्स कर र मांशी एड उसके बाद है वंदना पा Patak Aarty यादो अलका कुमारी अर्पिता मिश्रा एंड उसके बाद है काजल कुमारी यह मेरी नियु सब्सक्राइबर हैं वैलकम है आपका एंड उसके बाद है पुजागुपता अर्वीन कुपता एं मेघा सिंग सिंग एंड करिंजर जीत कौर एंड उसके बाद है कुमारी मानशी एंड कुछलो की पूजा गुपता एंड उसके बाद अभ्य सिंग तो ये कुछ लोगों के नाम है और जिन लोगों के नाम रह गए हैं उनके नाम में नेक्स्ट ब्लॉग में लूगी मैं अभी जारी हूँ छट पे साथा छट जा चुकी है क्योंकि बहुत ज़ब ठंडी है मैं तो इटर के सामने बैटी थी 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 काम कर रही थी पर बुली कि तुम चले जाओ और मैं फिर थोड़े चाई में आती हूँ तो बस मैं अब एक फ्रेंड से बात कर रही थी और भी फिर जा रही हूँ चाद पे और पर खिला दूंगे अभी क्योंकि उपर ना अराम से खाले का इसलिए अपल को चलिए चलती हूं थोड़ा दूप में बैठोंगी फिराओंगी तो नीचे बैठोंगी इन यहां चट्पी में आ गई थी और एपल लेकि आई थी और साथ में था सिंगाडा दो सिंगाड़ा साथना को बहुत पसंद है जो कच्छे वाला सिंगाड्या होता है तो मैं चट्पी लेकि आए त्यूंकि छत बैठे बैठे थोड़ा सा खालो एंड अपल संपर खार रा था और इस परस्ट दोनों लड़ पड़ेते एपल खाने के लिए इसी वजह से साधना हास रही थी और दोपर टाइम था थोड़े देर भूप में बैटने में अच्छा भी लगता है एंड यहां देखिए एक अपल और दोनों इदर उदर कर रहे तो फिर में दुबारा जाक करना इनके लिए तो शाम को ही फ्राई होगा बट इस टाइम जीतना हमें खाना है रहे हूं जो छोटी वाली कड़ाई है मैं सुचती हूं ना ही उसकर फिर इसको यूज करे लेती हूं तो जब मैं यूज करते हूं यहां इस पोश आगया तो इसका क्याप में ठिक करें जो ठोड़ा बहुत इधर उदर होई जाता है और यहां पर मैं गई थी हॉल में और इसके बाद हमारा क्षाना जो है वह बंचुका है और मैं यहां पर निकाल रही हूं राइस और गर्मा-गरम राइस सरदियों में खाने में अच्छा लगता है ठंडी मतलब ठंडा राइस बिल कर लिजे दाल एंड पालक प्यास के पगोड़े और आपनों का लंच टाइम क्या होते हमारा वहीं एक बजे के आसपास कहीं टाइम होता है और हमने लंच कर लिया था उसी टाइम पर एंड ये शाम का क्लीप है और शाम को हमारे घर में बनने जा रहा है घी और ये सारा मलाई है जो आप पतीले में देख रहे हैं तो मैं इसको थोड़ा सा पहले तो मिक्स कर दे रही हूं और कढ़ाई रगती हूं गरम होने के लिए कुछा पहल देख और कड़ाई हा उसके और इसको डालू तो ज़्यादा अच्य तरीके से बनता है जैसा कि माहमी बोलते हैं तो यहां पे में ने काढ़ाई रगती है और यह गरम कर लाए तो आपको दिक रहा तो वह सूख जाएगा इसकत के कर पाते से ज्यादा हो गया है तो इतना सारा मलाई और इसमें घी भी बहुत अच्छे से निकल जाता है तो इसको थोड़ा-थोड़ा मेसा चलाती रहोंगी और नीचे तो थोड़ा सा पकड़ लेता है वैसे लास्ट में क्या होता है न कि बहुत सारी रोग इसको अच्छे से फेट के ग्राइंडर में उसके बाद बनाते हैं बट मुझे ये वाला इजी लगता है तो मैं ऐसे ही अक्सर बनाती हूँ तो यहाँ पर मैं कढ़ाई में इसको अच्छी तरीके से फेट दे रहूँगी इसको खाते हैं तो हम भी खाते हैं बट मैं जब नहीं खाना होता है तो मैं थोड़ा सा जब चला देती हूं तो अच्छी तरीके से घी जो है वह अलग हो जाता है और आज शाम को हमारे घर रात में बढ़ने वाला है एक कड़ी तो साथना उसका मसाला बना रही है दूसरी साइट में कूकर में और यहां पर मैं दूसरी साइट में इधर गही बन रहा है तो बस एक नहीं है तो यह लेकर आएंगे शाम को तब वाइल होगा तो हम ने सोचा कि पहले तो हम इसका कड़ी जो होता है प्याज जो मसाला है उसको हम बना लेते हैं और रात में बस हम एग गुप वॉयल करके और फ्राई करके हम डाल देंगे तो बस वही मैं बोली कि पहले तो मसाला बन जाये गए एंड उसके अहां देखे एक खड़ा ज तो यहां पर साथना डाल रही है और डाल चुकी है एंड मिर्च वेगर उसी में कटे हुए है और लैसुन जोता है लैसुन भी उसी में उसके बाद उसको अची तरीके से मिक्स कर लेगी एंड हम सोचे ना कि हम पहले ही बना लेते हैं जली-जली क्योंकि हमें शाम को करनी थी पैकिंग तो रात में पैकिंग हम करेंगे जो भी होगा साड़ी गारा बारा जो भी इतना डाइम हो जाएगा क्योंकि बच्चे लोग भी हो काफी जादा परिशान करते हैं यहां देखिए घी का जो मलाई था न वह बिल्कुल डार्क होने लगा है तो इसको थोड़ा-थो यहां हमने गैस बंद कर दिया और घी बस निकालना है तो यह वाला बाउल मैंने दिया उसको असाधना को निकालने के लिए एंड इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी था इसलिए वह ड्राई कर रही है उसके बाद उसमें च्छनी लेके जो चाय वाली च्छनी है उससे उस च्छोटे वाल से निकाल लेती हूं और फिर बड़ा रहता है न तो मैं उसमें ऐसे कर लेती हूं तो यह यहां पे बस इसको मैंने दिया किसे निकाल के ट्राई कर लेते हैं वेससे इससे नहीं होगा और मैं यहां पी मुझे डॉक्टर के पास आना था तो यहां पे में प्लेटर दालोंगी तो यह थोड़ सा बड़ा पढ़ गया उसके बाद चोटा वाला ये इस बा मौत यह से बहुत यह तरीक दो यह तो इतना आसा निकाल निकाल के और चनी में जब डालो ना तो बहुत इजली मतलब निकल जाता है तो और जो उपर की मलाई होती है वह अलग तो यहां पर देखिए बाउल में इतना सारा घी निकल चुका है और मैं इसको थोड़ा सा क्लिप बनाए इसका आप लोगों को दिखाने के लिए और जादा दिन की यह मलाई नहीं थी फिट भी बहुत ही अची तरीके से इतना सारा निकल गया है तो मैं इसको काज के जार में रख दूँगी यहां पर मैं तयार हो रही थी तयार नहीं बहुत ही नजदीक ही जाना है मुझे तो बस मैं जैगिंग और उपर से जैकेट मैंने डाली है क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी है यहां पर समपर मेकप अपना कर रहा था और वह वैसलीन या फिर बोरो प्लस वेगरे ल लेकिन उसके बाद बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रही हूं आजकल मैं हेयर पर तो इस तरीके से बहुत ही बेकार सा तीन चोटी है आप लोगो दीक रही है तो बस थोड़ी दिन बाद जब ठीक हो जाएगा भी सर्दीया भी है और तब्यत भी ठीक नहीं इसी वज़े है और ईसे स्वेटर या जैकेट उसको भी डाल देना है और यहां पे भी साधना फिर से गये किच Nänej में और समपर्क आ जा रहा है ऐसे कर रहा है तो देखिये आंके आहां रिखन के स्माइल कर रहा है और यहां पर खुद को देख रहा था कैमरे मैं और इस पर केमरे में दे खीअ कंटों पर यहां पर यह आफिस आ गये थे और यह लेकिया थे समोसी तो बस हम समोसी खाएंगे और उसके बाद मैं निकलूंगी तो यहां पर मैं डाक्टर के पास आर beginner की मैं और्स टोड़ो सा बनायता था तो उसको मैं एड इड कर दिया और यहां देखिए स्पॉर्श है और मैं हूँ और उसके बाद मैं बाहर निकल गई थी तो यहां से लेना है था हमें दवाई तो डॉक्टर ने मुझे एक दो दवाईयां थ्री मन्स खाने के लिए बोली है क्योंकि उससे फैक्शर ठीक होगा और ऐसे तो नॉर्मल मैं हफ़ते भर दवाई और खाऊंगी उसके बाद मैं बंद कर दोंगी यहां पर आ गए थे जो हमने घर लिया है उसका मैंने थोड़ा सा क्लिप बनाया तो आप लोग भी देख लीजिए यह है किचेन और बहुत मतलब अच्छा लगा मुझे पसंद आया यह घर इसी वज़े से हम ले रहे हैं तो यह किचेन है और किचेन में भी काफी स्पेस है उसके बाद यह हौल तो यह टू भी अचके है और हौल के बाद यह हो गया एक बेडरूम और बेडरूम से टैस्ट लेट बाथरूम है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह और यह बेडरूम का साइज थोड़ा सा बड़ा है और इसके बाद फिर यह एक और रूम है यहां पर यह भी बेडरूम तो यह भी इसका भी साइज ठीक है और पीछे में बहुत सारी मतलब स्पेस दिया हुआ है गैलरी वे गर और साइड में भी गैलरी है तो मैं आगे की ब्लॉक्स में आप लोग को दिखाऊंगे यह मैं छोटा सा ही ऐसे क्लिप बना पाई थी तो यहां जो भी मतलब रूम का साइज था वो सारा कुछ अच्छा है तो आगे आप लोग को रूम